स्वागत देश्वी देश्वीच पैठे सारे दर्शकादा बहुत-बहुत स्वागत कर देया और अधे अपने प्रोग्रेम गल्ला ते गीत देविच में आमेगा कई वार बिमारी दे आन तक असी सेथ दे महतवनू नहीं समझ पान दे सेथ जरूरी है यशी सारे जान डेया पर य भी देख आजान मेगा है कि जगोई तकलीफ हों दिया है असा नू कोई सार थोड़ा बहुत चाड़ रहा है छांसी जादा देर रहे है या फिर शाती दे जकडरन मेसुस हो या बहुत सारे कारने इना कारना नू असी किते ना किते ए सोच के पूल जानने है कि चलो वक्त देनाल ए आपे ठीक हो जानगे पर जदो ए वक्त देनाल आपे ठीक नहीं हुन दे ओस विले एक गंबीर बिमारी दा रूप तारण कार लें देने मैं ए गल आज अस्थमा दे संधर्ब दिनाल कर रहा है कि आज दो मई है पूरे विश्व दे विश वज अस्थमा दे मनाया जा रहा थे आज गल्ला दे गीत प्रोग्रैम दे विश मिर ए इसे विशेते चर्चा करांगे कि अस्थमा की है यह क्यों हो जानदा है ते केड़े ओ कारण ने जिननों बिलकुल भी नजर अंदाज नहीं करना चाहिए दा ताकि एक गंभीर बिमारी ना बन सके ते गालबात करन ले स्टूडियो देविच बहुत बहुत स्वागत कर देया है डॉक्टर चंदर शेखर शर्माजी दा डॉक्टर चंदर शेखर शर्माजी प्रोफेसर ने हैड ओफ डिपार्टमेंट ने आयरुवेदिक मेडिसन देविच देयानन आयरुवेदिक कॉलेज जलंदा देविच बहुत बहुत तोड़ा स्वागत कर देया है अज वर्ड ऐस्थमा डे है जस्ता में शुरुवाद द सादी पुमारी दमा स्वास रोग यह जड़ी चीज है इनों अपां अस्तमा देविच लेने हैं ते इदेच भूंदा की है जड़ी साधी नालियां है जड़ी फेफड़ी आगे है और नालियां किसी कारण वर्ष और शिकूर जान दी है उदेच इंफ्लमेशन हों दी है त दिखत जड़ा उनों खांसी रहेगी ते उदी चाति जिद्धा कोई कहेगा सानू कि जड़ा ज़कड़ गया है कोई टाइट करके उनों पकड़ रहा है ते शीटी आ वजना इता देदी वह चीजां उनों महसूस हों गिया और जद आदमी इस तरह दी बीमारी नाल जूज अधे जो डेली लाइफ दे रूटीन है गी है बोडी सफ्पान्टी अधे नाल जिद्धी णौन प्रॉडफिटिवीटी इस तरह बूज कर दी पूरे विश्ट मनाये जारहे था, ज़ड़े तो जानांगे की वर अस्थमा दे जड़ा है क्यों मनाया जान दा कि इतिहास है अपा सारे जानते हैं कि WHO का वर्ल हेल्ट ऑगनेरेशन उन्हां दी कुलेबोरेशन दे नाल एक ऑगनेरेशन है गिया गलोबल इनिशेटिव फॉर अस्थमा इन 1993 दे बिच एस्टैबलिश हुई सीगी ते इना ने स्पेंच एक पैंती कंट्रीज ने मिलके अस्थमा दे उपर एक कॉन्फरेंस की थी उस्तों बाद सारे जड़े देश है गया आस्ते आस्तुराल जुड़ दे गए ते होन अपा इनू मना रहे हैं एज वर्ल अस्थमा दे क्योंकि यह सालानना इवेंट हैगा मैइदा पहला मंगलवार आएगा उन्हों अपां वर्ल अस्थमा दे मना रहे हैं ते थीम दीजे गल करिये हर साल वर्ल अस्थम देती जान दिया उस थीम ते फिर कम किता जान दा है ते इस साल यानी 2003 दी की थीम है दिखी मैडम यह जो समय समय दे सामनाल गाइडलाइंज इसू कर दिया अस्थमा दे पेशेंट नूँ एवेर करने वास्ते उन्हों एजूकेट करने वास्ते इस साल दा थीम हैगा अस्थमा केर फॉर आल अच्छा जिनने भी लोकी अस्थमा दाइनाल गरस्त है गया जो डाइगनोस्ट होए च असेसिबल नहीं है गया इननादा परपस एगा इस थीम दे नाल लोका नूए और पहुंचाना मैसेज देना पुरे वर्ड नूँ कि हॉस्पिलाइशन मीनिमम हो जडिया इदे नाल डेथ सो रही है ओ कटन ति ट्रीटमेंट मोडैलिटीज पेशेंट ले रहा है गा डॉक् जी पाए जे नान नाली है जेडिया नहीं डॉलमेट इदी ट्रीटमेंट दे विच आ रही है गिया उन्हान नूँ लोका दे विच लेके आना फिसीशन दे लेके आना उन्हान इंपलीमेंट करना तक यह अच्छी रिजल्ट्स नाल अपा आस्थमा दे पेशन नूँ एक एक्टिविटिस है गया कोई सेमिनार्स कर रहे हैं सिपोजियम्स कर रहे हैं ते आम जंतों नूँ इन्वाल्व करें उन्हान दे बिच इस बिमारी नूँ लेके जाग रुटता जे ओं कर दे हैं ते तक कि आम जंता अपने आपनों जे उधे परिवाच या उन्हें आस्प हों दा क्यों हो जान दी है बिमारी देखे बहुत कारण है गया जरे पेशेंट नूँ दमें दे रोग दी तरफ लेके जानने है जिदन आपका कई एक उन्हों दमा हो जानदा है जे जे ते किसी एक नूँ पॉइंट ओं करना बहुत मुश्किल हैगा पर जे मैं तो नूँ मोटी मोटी चीज दर्शकान दसना ताया एक हैगा जड़ा अपनी फैमिली टू फैमिली चल रहा है है डिक्टी अपा जुनू कहने है किसी नूँ बुज़ूर्गान नो सेगी अगे फैमिली चागे हो आगई जे नूँ आपका कहरे है उन्हाननों होन दी चांस बहुत है म अन्हाननों हे फीवर जिन और अइनेट डिस बार बार जुकाम होंता है अखांच पानी आना उइधा सरह दी बिमारी है गया है मींस कोई ने को इलर्जी और डी बॉड़ी एक्जिस्ट कर दी पही है तो उन्हाननों चांस है कि इस चीज तरफ वदन गे फूचर दे बिच दूजा डूरिंग बर्थ डिलिवरी अरली जो हमारे लाइफ दे पिरियर्ट से गया उन्हान चांस प्रीमेचूर बेबी से गियां नों बर्थ बेट बेबी से है यह जिनननों डस्ट पोलन एंवार्मेंट पोल्यूटेंट्स केमिकल्स फ्यूम्स इना वास्ते इना दे नाल डिफरेंट काइंड्स दे अपने साटीकोल पॉद्य है उन्हान पॉद्यां पोलन से नाल ने लर्जी है तो बहुत से कारण है गया है खासकर एक होर चीज आड़ करांगा है जड़े मुटापई नाल गरस्त है गया है बच्चे है अन्हान जड़ा चांस आगें कि अगर जड़े में पहले हैं फैक्टर दसे ट्रिग्रिंग फैक्टर्स उन्हान दे कॉंटेक्ट्स रहेंगे या हेरेडिटरी होंगे और उद्धो तो अवबीस भी है उन्हान चांस है गया है कि अस्थमा गरस्त हो इन फ्यूचर जसता उसी हेरेडिटरी गाल किती ते यह भी लाजमी है कि जे मानू अस्तमादी प्रॉब्लम है ते उदे नव जन में बच्चे नूँ भी हो सक दिया है चांस है गया है नो डिपेंड करदा है बच्चे दी इम्मुनिटी के हो जी है गी है जड़े ट्रिग्रिंग फैक्टर उदे जीन दे कॉर्डिंग है उन्हान एक्सपोज भी हो रहा है कि नहीं हो रहा है जो प्रहेज कर रहा है बच्चा फैमिली नूँ पता है कि मैंनों हैगी है ता उन्हों ट्रिग्रिंग फैक्टर्स दे कॉंटेक्स नहीं आ रहा है तो एपिसोड मीनिमाइस हो जाएंगे लेकिन अंडर ग्राउंड जिन्हों पता है जिद्ध में क्या कि साधी मावारी है लंग्स फेफडे इन्वाल्व है गया है जे तो सबते पहला मरीज उन्हों खांसी होएगी और खासके रात उन्हों बहुत तंग कर दिया है बाच जाके पहले सुक्की खंग रहेगी बाच जाके बल्गम भी आ सकता है जे जे स पर फिर पेशन करना मेंनों सा लैंच दिक्कत है गिया है पहला नॉर्मल एक्टिविटी करदा डेली जिमालो सौ मीटर दोसो मीटर चल दा है या रोज सैर करदा है कि मैं पहला जितना चल दा सी उनना ना चलन ते बावजूद भी मैंनों सा फूल रहा है फिर जिस टैम उस सा लैंदा है तो उस टैम जिदा विसलिंग साउंड सीटिया बस दिया उद्धान दी साउंड उधे स्वास नाल निकलेगी आसपास बाकी बैठे लोकानों भी महसूस है कि इन्हों कोई दिक्त चल रही है तो यह भी फील कर दा है कि मेरी चाती जगडाहाट दे है चार चीज़ां है जड़ियां पेशेंट नो अर्कदी होन तो उन्हों अलर्ट हैना चाहेदा है और क्योंकि ए चीज़ां अगर होन गिया था ना खा पाएगा प्रपर लिए न किद्धा किता जानदा है किद्धा डाग्नोस कर देऊं कि ए अस्तमा ही है जी जी देखिए इस टाइम इस तरह दी को कम्प्लेंट लेकि मरीज आनदा है जी जुरूई नहीं हर कम्प्लेंट ही अस्तमा है अपा उन्हों पूरी प्रॉपर हिस्ट्री लेन्या उदी पूरी लंग्स फंक्शन टेस्ट है गया है कितना आप हावा अंतर लेके चड़ रहे हैं कितना रेजडूर वॉल्यूम बचता है को अधे मतलब फेफड़े प्रॉपर काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं फेफड़े दे विच कोई लबे टैम तो खांसी रही है अगर पेशेंट कम लेक अगे जाके अस्थमा बन सक दी है अगर तो स्पैसिफिकली लंग्स दी है घी है यह अगे जाकि अचे कनवर्ट होएगी ज्यूरव ही यह औरत अंधर हैं लेकिन्टर अंदर है है इम्मुनिटी सप्रेस होई है तो चांस है कि अपने आपने आपनों बचावांगे या अपनी लाइफ नो प्रोलोंग करांगे तो बाकी जड़े परिवारिक सदस ने उना नू की सावधानिया वर्तनिया चाहिए दिया है विमारियां मोठे तोरते में दर्शना वास्ते कि दो तरह दी आगी है एक जड़े कॉंटेक्ट नाल फैल दिया है यह नॉन कॉम्निकेबल डिजीज है एक दुझे नाल फैल दी नहीं है तो इसे को डरन दी जूड़त नहीं है यह करदे बेच कोई अस्थमादा मरीज हैगा ह साइप आपन जिद्धा मैं इन्फोर्मेशन देती है कि यह क्लिनिकल फीचर यह न दे जिम्टम मिलने है तो उन्हाना किद्धां डील करना है कि बच्चा छोटा है व एकस्टें नहीं कर पाना इस वास्ते नॉलेज करवाले कि आपना जुरूरी है तो बच्चां दी जैग लक्षन था बहुत है डिफ्रेंट नहीं है तो पेश्ट रहा है बाट फेशंट थे आ टूपट नहींट बैट वाए रह रहा है। किसनों सिर्फ स्रुखी खांग ये कोई हो रहा है जो हुआ रहा है। कुछ हान दे है खांग नहीं है उटके बेठना पेंदा मैंनो साफ वूर रहा है बच्चा बच्च नहीं पता कि बिमारी की चीज है उन्हों नहीं पता खान नो दे आहा है उन्हों करन चाहर है विए एक्टिवटी करनू कह रहे हैं जद कोई पेरेंट्स इंदर नी कंपनेट की आना है ता पां उन्हों कहने है पर स्कूल च भी कंसर्ट करो टीचर नूँ दे इस दी कलास दी बच्चे जिनना वो एक खेलदा प्या है वो बच्चे उनना बराबर खेलदा है कि थक के बैठ जानदा है तो कोई ने कोई दिक्कत हो जानदी है कि इनूँ एस्थमा है ते होने इनूँ इनूँ इलाज दी लोड है ते उस मेले की इलाज जड़ा आश्थमा दा आउ किता जानदा है सब शोम्हकंब करना सिट्वेशन कदे इग्णोर ना करो कि मैंनु हो गया को इनी आ पी ठीक हो जाएगा इद्दा नहीं ह तो बिना किसी अच्छे द्वाईयां दें दे रहें तो फर्क पाएगा क्योंकि आनक बच्चा नहीं है बमार है तो फर्क पाना है तो जब डाइगनोस हो गया डॉक्टर दे को प्रोटोकोल दे तहत वनुर द्वाईयां दसेगा तो मेरी रिक्वेस्ट है काइनली जिद्धा द्वाईयां दे तो अंदस्या है उद्धा ही उन्हों अपने डेली रूटीन नू या योगा परानायम जो भी डॉक्टर दस्या है या दवायां देती है डिफ्रेंट तरह दियां परेज दस्या आगया उनुन फॉलो करो ताकि अप जड़े फेफडे आया उधी नालियां जड़ियां सुकुड गई आगयां वो सिच्वेशन दुवारा क्रेट ना हो और ना क्रेट होन तो बाद तुसी नॉर्मल लाइफ जी सकते हो जी ते इलाज दी जदो गल हो रही है ते इक गल में होड जरू करांगी कि जदो दमे दे इलाज दी गल हूं दी है ते एक डर ज जा सकता क्योंकि कदी वी ट्रिगर अस्तमाद में नूं हो सकता है जड़ा डर है उस मरीज नूं होर बिमार करता है विलकुल सही क्वश्चिन किता हूं से जे क्योंकि इन्हेलर दा बहुत बढ़ा रोल है विमारें उठीक हानवासते एक चीज समना बहु जरूरी है कि अप अपन कर रही है तक कि अपा एर इन्हेल कर रही है अंदर कि मरीज नूं वधिया लगे ते इद्धा बिलकुल नहीं है गा कि मैं नू आत पह जाएगी मैं एडिक्ट हो जूँँगा इद्धा कुछ नहीं है एक चीज समनी बहु जरूरी है ये बिमारी अपा कहने है कि मेरी जरूरी बिलकुल ठीक हो गई ये उमरीज कहने है जिनू पिछले कुछ हफ्ते आं तो एक बार आ गया ते इन्हेलर दी फ्रिक्वेंसी शॉर्ट टर्म या लॉंग टर्म डॉक्टर उधे सामना डिसाइड कर दे बिलकुल भी आत नहीं पहनी है क्योंकि मेरा ये मनना है कि जान है जहान है ज जान बचेगी तह आपा साइड इफेक्त साइड इफेक्त साइड इफेक्त पे एलस बदा खें टे लोग की एवी सोच दे कि बच्चे नहीं राया है टे उन्हें नहु blasting कुछ ले झेंदगी ए न॓ं जिंदगी जीन दू अन्हें तो अनुनीनें दी जिन इंडिया चे लगबग 75% तो ज्यादा लोकी जड़े अस्तमा तो गरस्त है गया है वो ओरल मेडिकेशन ले रहे हैं रीजन बिंग तुसी होन क्वेश्चन किता कि मैंनो आत पह जाएगी वह चीज नी समधे गोली भी रोज खा रहे हैं गोली माले जी अपान दो मिली ग्राम देती है तो कम से कम जेटे बीपफ सो माइक्रोग्राम दे ले अपा एक पफ चलग बग सो माइक्रोग्राम दा इने मेडिकेशन हागी है तो बीपफ दे बराबर जो यह गोली होई हो जे जे उन्हें एफेक्ट भी बहुत तेजी नल करना है जेडिए अपा ओरली दवाई पहला डाइजेस्ट होएगी ब्लड चाहेगी फिर उपर आएगी ये डारेक्ट कॉंटेक्ट जा रहा है अपसादे एरवेस देनाल ते एकदम एफेक्ट देगा क्योंकि सा लैंच दिक्कत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है मरीज दी जान भी आ सकती है देविच जाननों बिल् लिए दो कि उपने कोल रखना चाहीदा विलकुल रखना चाहीदा लेकिन यूज जिद्धा डॉक्टर ने दस्या उद्धा करना है जी उद्धा अपने ही सावदानी ले इनहिलन ह्या है हो अर् आपने कोल होना चाहीद कि जे किड़ी चीज तो जड़ा है ओ ट्रिगर हो जानदाँ एक्डम जड़ा आश्थमादा अटेक है ओ आगा जानदा है ओ वहाँ सकदाँ पेषें टू पेष्टर बेरी करता है अधे की केड़ेटिंग नों कहते हैं ट्रिग्रिंग सब्साइड कर दा सिचुएशन नूब कॉमनली है तूल है तूहां है मिटी है फ्यूम्स डिफरेंट कांड दे कोई एक पैट्स है उनने फर फैदर्स तो एन्वाइमेंटल और फैक्टर्स कर दे एक और एक फैक्टर्स कर दे करन भी के वार हुंदा है क्योंकि ऐसे कमरेज व चोटा है तो फैमिली नूए आप डिटेक्ट करने पर किदे कारण दे जिकत बद्दी है वास्ते ट्रिग्रिंग फैक्टर है ते उन्हों अपाइड करिये तो अपना बचा कर सकते हैं जी बिल्कुल क्योंकि डॉक्टर तो ज्यादा ता मरीज नूँ पता है मैंनू किदी क अ अब नहीं है कियोंकि हर चीज दा जड़ा आंसर हैगा वो टेस्ट नहीं है मरीज केड इमः महाल जा रहा है मालो खेतां चकाम कर दा है जाननू में खत्रा है। जी अपनी कलवाज डॉक्ट साब बेस्तरा कर दे रहांगे प्रोग्राम दे नाम है गला दे गीत गला दे नालल एक गीत बिलकुल ते आरा है देख देया ते सोड़ देया एक गीत सेत मंदनी किसे ने रेडा हवा माही बिमार हो गया रप दाही रूप जेडा रुखाताई पालदा खाट दाही पुन वात वरन संबालदा रुख रहे ना मनुख वी नी रेडा रुख रहे ना मनुख वी नी रेडा रुटाही खुआर हो गया तेत मंदनी किसे ने रेडा हवा माही बिमार हो गया हवा माही बिमार हो गया सोचांदिया शाखा ते गयान वाले आलने पाले जेड़ पांचिया तु सुख वड़े मानने सोचांदिया शाखा ते गयान वाले आलने पाले जेड़ पांचिया तु सुख वड़े मानने हतों बत के दवाया अते खाता मनुख ताते बार हो गया तेत मंदनी किसे ने रेडा हवा माही बिमार हो गया हवा माही बिमार हो गया पानी गंदा हो गया सहारा केड़ा जीननू हंजु पशतावे वाले रहे जाने पीननू पानी गंदा हो गया सहारा केड़ा जीननू हंजु पशतावे वाले रहे जाने पीननू रब रहमता करूगा जगो वाले आ जे आप जुम्मे वार हो गया तेतमंदनी किसे ने रेणा हवामाही बिमार हो गया तुसे वेकरे उगुजी प्रोग्रैम गल्लाते गीत गीते बच-अस्थमा वारे गालबात कर। अज 2 माई है पूरे विश्टे विच वर्ड ऐस्थमा जे मनाया जा रहा है ते डॉक्टर चंदर शेकर शर्मा जी स्टूडियो देविश साडे नाल ने थे असी ऐस्थमा नो लेके गलबात कर रहे हैं ते डॉक्टर अब थब तो जान दे है कि ऐस्थमा जड़ा है वो जान आ रहे है महिने चो एपिसोड काट है गया जे अब नंबर ऑफ एपिसोड बहुत हैगा ते मिरीज जड़े ट्रीगरिंग फैक्टर्स है उन्होंने वाइड नहीं कर रहे है ते नाल जड़ी दा प्रोटो कोल हैगा है ट्रीटमेंट दा उन्हों भी फॉलो नहीं कर रहे है आटेक्स बदन गे और नालियां शुकुड न गया ऐर वेज दिया ओ शुकुड नाल शुरीर नो जनी ऑक्सिजन चाही दिया हो सप्लाई नहीं होएगी धीरे धीरे की करेगा वह जिद्धा समय वेतीत होएगा उन्हे नाल वह बाकी जड़े वाइटल ऑर्गन्स है उन्हे इंपेक्ट डालेगा फेफड़ें तो सा नहीं आ रहे ता रैस्पेटरी फेलियर्स पेशेंट लैंड कर सकता है के बार तुस्य सुने होना है कि मेरे होंट नीले पाएगे हाथ नीले पाएगे फेफड़ें ते असर करना अक्सिजन दी कमी होगी तो नीला पन आ गया सारा इंडिकेट कर दी हैं कि बहुत सीविर सिच्वेशन है गिया जिदा आप होंग कह लिए जी कि मेडिकल एमर्जेंसी है गिया तुरंत डॉक्टर नों कंसाल्ट करके पेशेंट नों होस्पिटलाइज करना पाएगे ते मौसम दी जे गल करिये मौसम दे बदलन दा की असर प कणंगदी कटाई चल रही है डस्ट पहला भी है लेकिन बहुत बदगी उदे जड़े पार्टिकल से हैं हवाज बहुत है जब आपकां करने मास्क यूज नहीं कर रहे मैं कहा रहा है कि काम नहीं करो काम करो बट मास्क यूज कर लो तक यब उस एन्वायमेंट से जाओ ले अपरेज करो जए किसी नहीं ब्लाट प्रेशर दी समस्या है ते उन्हु आस्थमा भी है ते उसनों ज्यादा साफदा नहीं पैएगी या कोई खास साफदा नहीं पैएगी आपने आपनों बचाओन ले या ऐस ले की आस्थमा दा टैक नहां अवे लेको जी अए अस्थमा कोई भी बिमारी होगी ज्यादा बिमार श्रीर है उतना ही काटर रिस्पॉन करेगा और द्वाई नो कि अस्थम वाला मरीज है उन्हों चांस है कि लेटर ओन हो जाए कि फेफड़ें चे बहुत फर्क पाएगा फेफड़ें शुकुर जानगे नाड़ीया दिल प्रेशर पाएगा तो फ्यूचर चे जाके कनवर्ट हो सकता है कि उन्हों होए नाल नाल भी दोनों है गिया तो मैं चेंजिस द्वाईच हो कहने है जड़े रिशेडियूलिंग तो डी दोस्ट कर दिया उन्हों तुसी अप्लाइगा ते डॉक्षर बेवी होंदा ना कि जे किसी मरीज नू अस्त्मा है ते उन्हों लगदा है कि उन्हों मैं ठीक हो गया उन्हों काफी टाइम हो गया छे मिन अपने को नहीं रखना चाहिए देखो जी एक कहावत है कि फायर अंडर अश राख ऊपर रहे निच्चे पंजाब इस अपने जल्दी पर उपर बुझ गी हो जो आन्नों कोई सिंटम नहीं आ रहा है यह बहुत वदिया गाल है क्योंकि तुसी परहेज कर रहे हो तुसी द् अपने को अपने होते तुसी अटैक तु बचे हो यह जद भी कदे तुसी ट्रीगरिंग फेक्टर दे कॉंटेक्ट चाहोंगे वह दिक्कत बढ़ेगी जह सिवेर्टी ओफ अटैक पहलना तो डिफरेंट होए ते अपनों यह त्यां रखना है कि मैं ठीक नहीं होया इस्ट हो इदर मैं यूज नहीं करनी क्योंकि पता नहीं अटैक किस वक्त आना है तो अडेकोल अपना जैडी फैसलिटीज हैगी है वह अपने काल होने ही चाहिए ताकि आप अनूं अटैक को बचलने यूज करिए ते डॉक साब आस्थमा दे पेशन नो खान पीन संबंदी की करना है यह साथी चीजा में तान दसी हैं कि बार बार जिन्हों पाके था रेकरेंट रेस्पेट रेक इन्फेक्शन उम्रीज नहीं ना होन तो यह हो जही है जेडियां प्रहेज है गया है उसानो खान पीन चीभी रखने मेरा बार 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 गला खराब ना होए नक बंद होए ना खटियां चीजां तलियां चीजां ठंडियां चीजां जिद आप गर्मी आ रही हैं कर गए गर्मी चों फ्रीचों कड्या ठंडा पी गए यह तुरंत ता राम दे रहा है लेकिन तो अड़ी बिमारी नों बहुत बुरे तरिके नाल सामने लेके आएगा आन वाले स अपाइदा कर दे रहे हैं ते रात रूंदें बिल्कुल ना खाओ ठणी चीजां ना खाओ समय नाल खाना काओ सब तो जुरूरी हैगा कि अस्तमाच ने सारी बिमारियां टाइम नाल खाना खाओ ताजा सबजियां बनियों यह ओलो गर्म खाना खाओ और पानी कोसा पियो गार्गिल्स करो स्टीम लै सकते हो ठीकए ऐसारी चीजां तो नूहां आनव वाले टेक्स वो बचा आनगी यह जे बच्च दी में गाल करां ते खान पिंदी जिस्सा गाल हो रही है जे बच बच्चत नू ए शमस्या है दमेदी प्रॉब्लम है ते बार दे खाने दीजे मे देखल करिया है विमारियां सेगी है पर इन्यां नहीं सेगी है रिजन बिंग लाइफ स्टाइल चेंज इस फूड है बिदी चेंज इस रेडी मेड फूड जे पहला दो टैम रोटी खांदे सी हुन छे टाइम आख तैम हो गया बार भी अपां खामांगे फिर घर जा कि खामा वह दिक्कत रहेगी तो अल्रेडी है गा थे उन्हों बदाएगा वो दे बच्चे नो फ्राइड फूड आइटम्स उन्हों भी जिदा में पहला दस्या कि कहर दा सिंपल खाना को आओ वह बच्चे नो हैबिट पाओ ताकि आगे वह अच्छी जिद्गी गुजार सके कि अपनी लाइफस्टाइल दे विच भी बच्चे नो कुछ चेंज लियाना पएगा ताकि अस्तमा दे जिड़े अटैक है ओ ना हूँ लाइफस्टाइल से मेन जेड़ा चेंज बच्चे नो फैमिली देसे योगना लेके आना है वह एगा कि माली जे वो मिट्टीज खेल रहा है अब बच्चे नो खेलना तुसी मनात नहीं कर सकते लेकिन उन्हों मास्क पर आगे पे जो हैंड वाश करने है उन्हें इस पर की दासदा है या स्थमार जेड़ा पेशेंट है जो डॉक्टर को जाना है और आयरुवेदिक मेडिसिन लेना चांदा है ते किस तरह ए सारा कुछ प्लान किता जाना है ते आयरुवेद तो श्वास रोग देना आते इस विमारी ता वर्णन हैगा है ते पंच करम दे बिच मोडैलिटीज है गिया जेड़े कारणापा श्रीर नूँ जड़ी गंदगी है तो दूर कर देया फेफड़ेयां नू विसफारित होंच जड़ी है घल्प मिल दिया फिर है शमच गिस्सा द्वाइया जित उसीं क्या डिफेंट काइंड्स है जिता चू किचन दे बिच भी बहुत दी चीजां है मसाले है जड़े इस चीज नूँ इम्मिनुटी नूँ बदान चाथ है अटैक नूँ कट कर देया तुल्सी है हल्दी है काली मिच है दाल चेनी है मुलठी है नीम है ऐलो बेरा है गा एक पुश्कर मूल है सौमलत है हर्व्स है कर दिया है ते भीमारी नूँ एग्रवेड ना हुए उन्हों उदे दो बचा कर दिया है ते डॉक्टर अब जिस ता खांसी अस्तमा दी मरीज है एकदम खांसी चेड़ दिया चाहिए रात दा टाइम हो चाहिए देन दी गल करिए ते की ऐसी चीज आपने कोल रख सकते ने जो सारे कार दे विच मोझूद है सारे रसोह कार दे विच मोझूद है सिदेनार कुछ हाद तक खांसी दे विच आराम अराम मिल सके तरर यह अलोड़ सो सकते है गलायों दों ठैपर सीपिपे करकेusi और बहुत बदी आयो बीस्ति वास थैं या मेडिटेशन इदे विच किद्धा सहाई है। योग डिफरेंट काइन दे योग है गया है। उदे लंक्स ते फंक्षन नो इंप्रूव कर दे है गया है। आप करिये ते बच्चे नो भी एक करने दी हैविट पाईए। और भी जरी यहां सिस्टेमिक डिजीज है गया है अब बच्चे नो भी बचा सकने है। तो उसी किया कि मैडिटेशन पहला शुरू चिया कि फिजीकल मैडिकल डिजीज है गी है। अब डिएग्णोज कर दे हैं। शरीडिक है गी है, मानसिक नहीं आगी है। लेकिन लंबे समय दे नाल किसी नो को बिमारी है गी है ता जाह बिमारी नो बढ़ान गिया। इम्मुनुटे नो कटान गिया। अब बढ़ान गिया। अब अब लेके चलिए कि मैं द्वाई ले रहे हैं। दॉक्तर दे कंसर्ट में कर रहे हैं। तो कोई भी और दिक्कत क्रेट ना हो श्रीर से जड़ी इस बढ़ाया। योग ते अशी डॉक्तर हों दे नाते उन्हानों की सलाद होंगे की पारी कसरत उन्हानों करनी चाहिए जैसा जिम दे कई लोग शुकीन होंदेने। देखो जे अजे अल्रडी डाइगनोज है गा है अस्थमा, मेडिकेशन चल दिया पर ही हैं। ता हैवी एक्सराइज मैं कहूंगा कि उन जानदे जानदे दर्शकानों जरूर कोई संदेश वर्ड अस्थमा दे जरूर दो। जी मैंड़ी डिटेल ते अस्थमानों डिस्कस कीता आज। ते मैं कहना चावां कि इस चीज नूँ जड़ी में चीजां सिम्टम दसे नूँ इगनोर ना करो, प्लीज अपने आस पास कॉलिफाइड फिजिशन है कि उन्हों कंसल्ट करो, उन्हों प्रॉपरी डियाग्नोर्ज करो, प्रॉपर टीटमेंट मोडलिटीज लो, जेड़े फैक्टर दिक्कत्तों पर आंदे हैं उन्हों एवाइड करो, ते डिजीज नू मैनेज करके, कंट्रोल करके एक वधिया ज दिती है, काइंडली उन्हों उन्हों उधी गाइडलाइन्स उसी फॉलो करो, ते मोनिटर करो, जे आसी सारियां गल्ना दा त्यान रखांगे, ते अस्तमा ही नहीं, आसी किसे वे बिमारी तो अपने आपनों दूर रख सक देया, बस लोड हूं दी है, थोड़ा त्यान दे किसे चीज नू टच करन तू भी कब रोने आ, मिंट मिंट ते हथा नू सैनिटाइजर लोने आ, जिड़ दिलान वाइरस लगगे, दिलान वाइरस लगगे, आओ ओ वी साफ करिये, किसे तुम आफी मंग लईये थे, किसे नू माफ करिये, किसे नू माफ करिये, जार दिना दी जिंदगी का तोन अफरता पालियाने, लड़ लड़के एक दूझे नाल क्यों उम्रा गालियाने, प्रेम दाहत बदागे नमी एक शुरू आत करिये, किसे तुम आफी मंग लईये थे, किसे नू माफ करिये, किसे तुम आफी मंग लईये थे, किसे नू माफ करिये, हाथ जोड के रबतों डर के रैना चंगा है, दुख किसे नू देन तो खुद ही सैना चंगा है, किसे तुम आफी मंग लईये थे, किसे नू माफ करिये, किसे तुम आफी मंग लईये थे, किसे नू माफ करिये, जाता पाता तर्मा दे रोलानू छड़ गईए मनाच दब्बे वैर विरोदानू भी कड़ गईए आओ मिल सरवात दे पले लई हर दास करिये किसे तुम आफी मंग लई